हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम training and development part three पढ़ने जा रहे हैं। पार्ट वन और पार्ट टू में हम meaning and definition of training की बात कर चुके। इसके अलावा हमने कैरेक्टरिस्टिक्स की भी बात की, साथ ही साथ में हमने training एंड एजुकेशन के कॉन्सेप्ट को समझा और इन दोनों में अंतर की भी बात हमने लास्ट क्लासेस में की। इसी के साथ साथ हमने training एंड Development के कॉन्सेप्ट को भी समझा और इन दोनों में अंतर की भी बात हमने लास्ट क्लासेस में की। इसके अलावा हमने need and objects of training की भी बात की, साथ ही साथ में हमने importance and advantages of training की भी बात की। इसके अलावा हमने टाइप्स ऑफ training की भी बात की और साथ ही साथ में हमने प्रोसेस ऑफ training प्रोग्राम को भी जाना। इसके बाद हम आज की क्लास में आगे की बात करेंगे, जिनमें सबसे पहले हम बात कर रहे हैं प्रिंसिपल्स ऑफ training यानी प्रशिक्षण के सिद्धांत के बारे में आज हम जान रहे हैं। प्रशिक्षण के सिद्धांतों में सबसे पहला है मोटिवेशन या अभिप्रेरण, यानी प्रशिक्षण प्रदान करते समय अभिप्रेरण के सिद्धांत को ध्यान में रखा जाना चाहिए। प्रशिक्षण कार्यक्रम इस प्रकार का होना चाहिए जो प्रशिक्षणार्थियों को प्रशिक्षण प्राप्त करने के लिए अभिप्रेरित कर सके। जब प्रशिक्षणार्थी यह अनुभव करते हैं कि वास्तविक प्रशिक्षण उन्हें अधिक आय, प्रशंसा, अर्थपूर्ण कार्य, प्रतिष्ठा या पदोन्नति आदि दिलाने में सहायक होगा तो वे ज़्यादा रुचि से प्रशिक्षण ग्रहण करते हैं। इसलिए प्रशिक्षण प्रदान करते समय मोटिवेशन के सिद्धांत को ध्यान में रखा जाना चाहिए। दूसरा सिद्धांत है प्रोग्रेस रिपोर्ट या प्रगति प्रतिवेदन। यह सिद्धांत बताता है कि समय-समय पर यह ज्ञात करना चाहिए कि कर्मचारी को किस सीमा तक प्रशिक्षण मिल पाया है। दूसरे शब्दों में थोड़े-थोड़े समय के बाद इस बात को ज्ञात करते रहना चाहिए कि कर्मचारी ने किस सीमा तक प्रशिक्षण प्राप्त करने में प्रगति की है। तीसरा है रीइंफोर्समेंट यानी संबलन। प्रशिक्षण प्रभावपूर्ण तभी बनता है जब योग्य प्रशिक्षणार्थियों के लिए उपयुक्त पारितोषिक जैसे पदोन्नति, वेतन वृद्धि, प्रशंसा इत्यादि की उदार व्यवस्था हो। चौथा है प्रैक्टिस यानी अभ्यास। प्रशिक्षण को प्रभावपूर्ण बनाने के लिए ज़रूरी है कि इसे सरल और सुविधाजनक बना दिया जाए और प्रशिक्षणार्थियों से उसका पूरा अभ्यास कराया जाए। नेक्स्ट है होल वर्सेस पार्शियल training यानी पूर्ण बनाम आंशिक सिद्धांत। प्रशिक्षण कार्यक्रम तैयार करते समय इस सिद्धांत का भी पूरा पूरा ध्यान रखना चाहिए कि संपूर्ण प्रशिक्षण एक ही साथ दिया जाए या आंशिक रूप से दिया जाए। यदि प्रशिक्षण कार्यक्रम अधिक विस्तृत है तो प्रशिक्षण आंशिक रूप से देना चाहिए और यदि प्रशिक्षण कार्यक्रम छोटा ही है तो उसको एक बार में ही पूरा कर लेना चाहिए। इंडिविजुअल डिफरेंसेस यानी व्यक्तिगत अंतर को भी ध्यान में रखा जाना चाहिए।
यानी कि प्रत्येक प्रशिक्षणार्थी दूसरे प्रशिक्षणार्थी से अलग होता है। इस बात का ध्यान प्रशिक्षण देते समय रखा जाना चाहिए। इसलिए उनकी व्यक्तिगत भिन्नताओं को समझकर सामूहिक प्रशिक्षण के साथ व्यक्तिगत प्रशिक्षण भी जोड़ा जाना चाहिए। अब बात कर रहे हैं ऑब्जेक्टिव ऑफ training, यानी कि जब प्रशिक्षण दिया जाए तो प्रशिक्षण के उद्देश्य को ध्यान में रखा जाना चाहिए। प्रशिक्षण का यह भी एक महत्वपूर्ण सिद्धांत है कि प्रशिक्षण के उद्देश्यों का निर्धारण पहले से ही कर लेना चाहिए। उद्देश्यों का निर्धारण कर लेने से प्रशिक्षण कार्यक्रम के मूल्यांकन में बहुत सुविधा मिलती है। यदि प्रशिक्षण कार्यक्रम से पूर्व निश्चित उद्देश्य पूरे नहीं हो रहे तो प्रशिक्षण कार्यक्रम में आवश्यकता अनुसार परिवर्तन भी किया जाना चाहिए। नेक्स्ट है पार्टिसिपेशन यानी सहभागिता। यह सिद्धांत कहता है कि प्रशिक्षणार्थियों को प्रशिक्षण में सक्रिय सहभागिता करनी चाहिए, वे निष्क्रिय रहकर उपयोगी प्रशिक्षण प्राप्त नहीं कर सकते। और नेक्स्ट है वेल अरेंज्ड यानी कि सुव्यवस्थित होना चाहिए। प्रशिक्षण की जो व्यवस्था है वह अगर प्रॉपर नहीं होगी तो वह किसी भी तरीके से परिणाम देने वाली नहीं हो सकती। तो प्रशिक्षण का कार्यक्रम सुव्यवस्थित होना चाहिए। इसके बाद में हम बात कर रहे हैं डेवलपमेंट की, यानी कि विकास की, जिसको कि एग्जीक्यूटिव डेवलपमेंट और मैनेजमेंट डेवलपमेंट भी कहा जाता है। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि डेवलपमेंट किसे कहते हैं। वैसे हमने अपनी इनिशियल क्लास में डेवलपमेंट के कॉन्सेप्ट की बात भी की थी और ट्रेनिंग और डेवलपमेंट में क्या अंतर होता है इसके बारे में भी हमने जाना था। अब हम पढ़ रहे हैं कि डेवलपमेंट किसे कहते हैं और डेवलपमेंट के क्या गोल्स होते हैं और यह इसके क्या-क्या कंटेंट होते हैं और इसका क्या प्रोसीजर होता है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि डेवलपमेंट क्या है। Development is a long term educational process by which managerial personnel learn conceptual and theoretical knowledge for general purpose. यानी विकास व दीर्घकालीन शैक्षणिक प्रक्रिया है जिसके द्वारा प्रबंधकीय व्यक्ति सामान्य उद्देश्यों के लिए अवधारणात्मक एवं सैद्धांतिक ज्ञान सीखते हैं। मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जो डेवलपमेंट होता है वो एक ऐसा टर्म है जिसमें training और एजुकेशन दोनों इंक्लूडेड रहते हैं। विकास में शिक्षा और प्रशिक्षण दोनों शामिल हैं। वातावरण के प्रति हमारे ज्ञान और समझ को बढ़ाने के लिए शिक्षा और किसी विशिष्ट कार्य को संपादित करने के लिए कौशल वृद्धि हेतु प्रशिक्षण भी विकास में सम्मिलित है। जॉनसन और सोचर ने इसको डिफाइन करते हुए कहा है कि प्रबंध विकास प्रबंधकीय स्तर हेतु ज्ञान, मनोवृत्ति, आधारभूत कौशल और अंतर्वैयक्तिक कौशल के सुनियोजित तरीके से विकसित करने पर केंद्रित होता है। Management development focuses on developing in a systematic manner the knowledge base, attitude, basic skills, interpersonal skills and technical skills of the managerial cadre.
इस तरीके से हम ये जान पाए कि जो विकास शब्द होता है वह प्रबंधकों के लिए उपयुक्त होता है और इसमें प्रबंधकीय स्तर के अनुरूप ज्ञान और कौशल और सैद्धांतिक ज्ञान के साथ साथ आ, आ, कुछ स्किल्स भी डेवलप की जाती हैं जो कि प्रबंधकीय स्तर के व्यक्तियों के लिए, व्यक्तियों के कार्य से संबंधित होती है और इन स्किल्स को वेल प्लान्ड वे में डेवलप करने का जो प्रोसेस होता है उसी प्रोसेस को डेवलपमेंट के नाम से जाना जाता है। अब बात कर रहे हैं गोल्स ऑफ मैनेजमेंट डेवलपमेंट की प्रबंधकीय विकास के क्या उद्देश्य होते हैं। इसमें सबसे पहला है enhancing one's ability to understand and interpret knowledge, कि किसी बात को समझना और उसको सही तरीके से प्रस्तुत करने की जानकारी देने के लिए विकास का कार्यक्रम आयोजित किया जाता है। Focusing on employees personal growth, यानी कि कर्मचारियों के उनके वैयक्तिक विकास को ध्यान में रखते हुए ही विकास कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। यह इसका उद्देश्य होता है। Increasing the knowledge, skills and ability of manager and them from becoming obsolete, यानी कि उनको इस तरीके से तैयार करना कि वह अप्रचलित ना हो सके और वह वातावरण के साथ में कोऑर्डिनेशन बना के रख सके। Helping a person learn about his personal strength and weaknesses, कि एक व्यक्ति को इस बात की जानकारी होनी चाहिए कि उसकी स्ट्रेंथ क्या है और उसकी वीकनेसेस क्या है, जिससे कि वह अकॉर्डिंगली अपना डेवलपमेंट प्लान प्रिपेयर कर सके और संस्था को भी अपने विकसित योग्यताओं का लाभ दे सके। एंश्योरिंग ग्रेटर जॉब सेटिस्फेक्शन, और जब एक एम्प्लॉय अपना डेवलपमेंट करता है तो नेचुरली उसको जॉब सेटिस्फेक्शन भी मिलता है और यही इसका उद्देश्य होता है। एनहांसिंग जॉब परफॉर्मेंस इफेक्टिवनेस, कि वह अपने कार्य को प्रभावशाली तरीके से कर सके, यह विकास का उद्देश्य होता है। Improving communication among management personnel, कि प्रबंधकीय व्यक्तियों के बीच में संप्रेषण की योग्यता का विकास हो और उनके बीच में कम्युनिकेशन प्रॉपरली हो, यह भी एक विकास का उद्देश्य होता है। So improving communication among management personnel is the goal of executive development program और management development program. Stimulating managers to evaluate and develop their subordinates, कि उनमें यह योग्यता विकसित होनी चाहिए कि जिससे कि वे अपने अधीनस्थों के कार्यों का मूल्यांकन कर सके। Imparting customer education for effective dealing with the customer, कि ग्राहकों के साथ में किस तरीके से डील करना है इसके बारे में उन्हें निपुण बनाने के लिए या उनकी एफिशिएंसी को इंक्रीज करने के लिए विकास कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। Improving the intellectual and emotional abilities needed to handle responsibilities कि उनके बीच में उनमें इंटेलेक्चुअल इमोशनल एबिलिटीज़ को डेवलप करना, जिससे कि वह अपनी जिम्मेदारियों का निर्वाह अच्छी तरीके से कर सके। इन्हीं उद्देश्यों को ध्यान में रखते हुए ही मैनेजमेंट डेवलपमेंट प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किए जाते हैं। अब बात कर रहे हैं हम content of executive development programme की, कि अधिशासी विकास या प्रबंधकीय विकास में क्या-क्या कंटेंट या बातें इंक्लूड होती हैं। These programs are designed to develop the basic characteristics should possess. Among these a few are as follows कि बेसिक क्वालिटीज़ जो एक प्रबंधक में होनी चाहिए वही एक डेवलपमेंट प्रोग्राम का पार्ट होता है। इसमें सबसे पहला है एबिलिटी टू थिंक और प्लान और lead to organise and to handle people, यानी कि व्यक्ति को इतना uh, समझने और योजना बनाने और नेतृत्व करने की योग्यता प्रदान करना ही एक विकास कार्यक्रम का उद्देश्य होता है और इसीलिए इन्हीं उद्देश्यों को विकास कार्यक्रम में इंक्लूड किया जाता है एज कंटेंट। तो इसके कंटेंट में यह शामिल होता है कि व्यक्तियों की सोचने समझने की क्षमता, नेतृत्व करने की क्षमता का विकास किया जा सके। Ability to get and interpret facts की वह बातों को समझ सके और प्रस्तुत कर सके। लॉयल्टी एंड डिसिसिवनेस यानी कि उसमें निष्ठा और निर्णय लेने की क्षमता विकसित हो, इस तरीके के कंटेंट को इंक्लूड किया जाता है। और समस्या समाधान की योग्यता विकसित हो, इससे संबंधित कंटेंट भी इंक्लूडेड रहते हैं। और self motivation and sense of responsibility से संबंधित बातें इस प्रशिक्षण कार्यक्रम में सम्मिलित होती हैं। Desire for achievement and prestige कि उसमें उपलब्धि और प्रतिष्ठा से संबंधित इच्छा उत्पन्न हो, ऐसे कंटेंट इसमें इंक्लूड किए जाते हैं। इमोशनल बैलेंस को इंक्लूड किया जाता है। सोशल बैलेंस एंड अंडरस्टैंडिंग से संबंधित कंटेंट भी एग्जीक्यूटिव डेवलपमेंट प्रोग्राम में इंक्लूडेड रहते हैं। एबिलिटी टू इन्फ्लुएंस पीपल की व्यक्तियों को प्रभावित करने की योग्यता को भी विकसित करने का कंटेंट यानी कि विषय सामग्री एग्जीक्यूटिव डेवलपमेंट प्रोग्राम में सम्मिलित रहती है। Attitude towards subordinates and associates कि किस तरीके से वह अपने सबॉर्डिनेट्स के साथ में व्यवहार करे, उसके उस समय क्या मनोवृत्ति हो, इससे संबंधित बातें या विषय सामग्री एग्जीक्यूटिव डेवलपमेंट प्रोग्राम में इंक्लूडेड रहती है। इसके अलावा एटीट्यूड टूवर्ड्स कम्युनिटी एसोसिएशंस, इसकी इससे संबंधित विषय सामग्री भी प्रशिक्षण कार्यक्रम में सम्मिलित की जाती है। Attitude towards economic and political system, यह विषय सामग्री भी इसमें इंक्लूडेड रहती है। अब बात कर रहे हैं हम कि एग्जीक्यूटिव डेवलपमेंट प्रोग्राम के लिए किस प्रोसेस को फॉलो किया जाता है, कि जब एग्जीक्यूटिव्स का डेवलपमेंट प्रोग्राम बनाया जाता है तो वह किन चरणों से होके गुजरता है। इसमें पहला है एनालिसिस ऑफ डेवलपमेंट नीड्स, यानी कि विकास की आवश्यकताओं का एनालिसिस करना, विश्लेषण करना। इसमें यह देखा जाता है कि वर्तमान और भावी विकास आवश्यकताओं का निर्धारण किया जाता है। सरल शब्दों में कि कितने और किस प्रकार के एग्जीक्यूटिव्स रिक्वायर्ड है, इसका डिटर्मिनेशन पहले स्टेप में किया जाता है। So first of all the present and future development needs of the organisations are ascertained. So it is necessary to determine how many and what type of executives are required. And the next is appraisal of the present managerial talent, कि अवेलेबल मैनेजरियल टैलेंट का अप्रेजल किया जाता है, मूल्यांकन किया जाता है, जिससे कि यह जाना जा सके कि उपक्रम में किस तरीके का प्रबंधकीय, किस तरीके की प्रबंधकीय प्रतिभा उपलब्ध है। A qualitative assessment of the existing executive is made to determine the type of executive talent available within the organization. And the next is planning individual development program, कि जैसे कि हमने प्रशिक्षण के सिद्धांतों में पढ़ा था कि इंडिविजुअल डिफरेंसेस को ध्यान में रखा जाना चाहिए। सिमिलरली इस प्रोसेस में जब विकास की योजना बनाई जाती है तो इंडिविजुअल डिफरेंसेस को ध्यान में रखा जाता है कि प्रत्येक व्यक्ति की अलग विशेषताएँ होती हैं और विशेषताओं को ध्यान में रखते हुए स्पेसिफिक training programme plan किए जाते हैं। Each one of us has a unique set of physical, intellectual and emotional characteristics and accordingly he training program plan किए जाते हैं। नेक्स्ट है establishing training and development programme की प्रशिक्षण एवं विकास कार्यक्रमों को की स्थापना करना। The H R department prepares comprehensive and well conceived programs, की जो एच आर डिपार्टमेंट होता है वह इस, इस बारे में विस्तृत योजनाओं को बनाता है और इस तरीके की योजनाएँ बनाई जाती हैं जो कि जिनको कि लागू किया जा सके, जिनको कि समझा जा सके। और नेक्स्ट है इवैल्यूएटिंग डेवलपिंग प्रोग्राम, की किसी भी प्रोग्राम या किसी भी योजना या किसी भी प्रक्रिया का जो आखिर में जो स्टेप होता है वो यही होता है कि जो प्रक्रिया अडॉप्ट की है उसको इवेल्यूट करने से संबंधित वह होता है कि जो प्रोग्राम किया जा रहा है या जो ये प्रक्रिया अपनाई जा रही है वो कितनी इफ़ेक्टिव है। तो इस चरण में यह देखा जाता है कि किस सीमा तक विकास कार्यक्रम के उद्देश्यों को प्राप्त कर लिया गया है।
तो इसमें यह देखा जाता है considerably money, time and efforts are spent on executive development programme. It is therefore natural to find out to what extent the programme's objective has been achieved. तो इस तरीके से इन पांच चरणों में विकास कार्यक्रम का आयोजन किया जाता है। सबसे पहले विकास की आवश्यकताओं का विश्लेषण किया जाता है, फिर दूसरे नंबर पे जो है appraisal of the present managerial talent यानी उपलब्ध प्रबंधकीय प्रतिभा का मूल्यांकन किया जाता है या निर्धारण किया जाता है, और फिर इंडिविजुअल डिफरेंसेस को ध्यान में रखते हुए विकास की योजना बनाई जाती है और फिर Training and Development programme को स्थापित कर दिया जाता है और एचआर डिपार्टमेंट इसके बारे में एक डिटेल्ड सुलझा हुआ, समझा हुआ प्रोग्राम बनाता है जिसको कि अच्छी तरीके से समझा जा सके और लास्ट में इसका इवैल्यूएशन किया जाता है और यह जाना जाता है कि इसमें किस सीमा तक इस कार्यक्रम के उद्देश्यों को प्राप्त कर लिया गया है ताकि फ्यूचर प्लान में उसमें अकॉर्डिंगली चेंजेस किए जा सके। That's it. तो आज की क्लास में हमने जाना कि प्रिंसिपल ऑफ training क्या होते हैं। इसके अलावा हमने यह जाना कि डेवलपमेंट या एग्जीक्यूटिव डेवलपमेंट किसे कहते हैं और इसमें इस प्रोग्राम के क्या उद्देश्य होते हैं और इसके अलावा इस प्रोग्राम को डिज़ाइन करते समय कौन-कौन सी बातें इसमें या विषय सामग्री इसमें इंक्लूडेड होती है और हमने ये भी जाना कि विकास कार्यक्रम को लागू करने की प्रक्रिया क्या होती है। That's all for today. Training and Development topic के कुछ और एस्पेक्ट्स अभी बाकी हैं जिनको कि हम फर्दर क्लास में पढ़ेंगे। Till then take care, thank you so much.